नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, अक्सर आप देखते हैं कि हमारी लाइफ में सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है, जब हमारे बाल झड़ने लगते हैं तो हमें समझ में नहीं आता है कि इनको कंट्रोल कैसे करना है। फिर इसी उहापोह में हम कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स भी अपने हेयर्स पे यूज कर लेते हैं जिनकी वजह से फ़ायदा होने के बजाय लॉस होने लगता है और हमारा हेयर फॉल होने लगता है, यानी कि गिरने लगता है। कई लोगों के बाल बेरुख कई लोगों के बाल रूखे हो जाते हैं, यानी कि टूटते हैं बहुत ज़्यादा, झड़ने लगते हैं, उनको प्रॉब्लम होती है, नहीं समझ में आता है कि इसमें क्या करें और सही दवा क्या होगी इसके लिए। तो आज हम इसी से रिलेटेड आज औषधि लेकर के आए हैं जो कि घरेलू औषधि है। अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके बाल नेचुरली ढंग से हेल्दी और ग्लोइंग हो जाएंगे, इसके साथ नेचुरल कलर में भी आ जाएंगे। होता है अक्सर कि आप बाहर जाते हैं, पोल्यूशन की वजह से बाल ख़राब हो जाते हैं हमारे, सही देख रेख नहीं हो पाती है, या फिर डैंड्रफ बहुत ज़्यादा हो जाते हैं बालों में तो भी प्रॉब्लम होती है। हेल्दी बाल जो भी होता है उसके लिए प्रोटीन बहुत ज़रूरी होता है हमारे शरीर में, क्योंकि बाल जो हैं प्रोटीन उनको बहुत ज़्यादा मात्रा में चाहिए होती है। तो इसीलिए आज हम आप सभी के लिए ये औषधि लाए हैं। इसमें आपको चाहिए होगा तोरई। करना क्या है आपको, विधि पे ध्यान दीजिए ढंग से। करना क्या आपको कि तोरई के छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं आपको, बिना छिलका उतारे, उसको केवल धोना है पानी में आपको और उसको छोटे छोटे टुकड़े में काट लेना है। फिर इन टुकड़ों को आपको सुखा देना है। जब ये अच्छे से सूख जाएं, अच्छे से इनको कूटिए और पेस्ट सा बना लीजिए, यानी कि तब इसका चूर्ण बना लीजिए। इस चूर्ण को आप नारियल ऑयल में मिला करके एक शीशी में बंद करके चार दिनों तक के लिए रख दीजिए। शीशी में बंद कीजिए, चार दिन रहने दीजिए। नारियल का ऑयल इतना डालना है कि उसमें ये आराम से जो चूर्ण आपने डाला वो भींग जाए, गीला हो जाए। इसके बाद आपको क्या करना है, चार दिन बाद इस मिश्रण को आपको निकालना है और पानी में डाल के आपको इसे उबालना है। जब ये अच्छे से उबल जाए तो इसे छान करके इसका पानी ले लीजिए। वो इसी से आपको क्या करना है, अपने सर में मालिश करनी है हर रोज़। मालिश करते वक्त ध्यान रखें कि आपको फिंगर्स से मालिश करनी है। आपको बालों को ऐसे, क्योंकि बेजान बाल हैं, अगर आप ऐसे रगड़ेंगे हथेलियों से तो वो टूटने लगेंगे, इसलिए आपको हल्के हाथों से फिंगर्स से बालों की मालिश करनी है, जिसकी वजह से बाल टूटेंगे नहीं और बेहद ही हेल्दी ग्लोइंग मजबूत होते जाएंगे कुछ एक दिनों तक। क्योंकि तोरई में विटामिन सी, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन सारी ये उपलब्ध होती हैं, जिनकी वजह से बाल जो हैं हेल्दी रहते हैं। बालों के अलावा आँखों के लिए भी तोरई बहुत अच्छा होता है और बहुत सारे फ़ायदे हमारे शरीर के लिए देता है तोरई। तो आप तोरई का प्रयोग कर सकते हैं, खाने में भी ज़रूर इसका इस्तेमाल करें। हेयर का आपने ये ऑयल बना लिया उसके लिए, लेकिन इसके साथ साथ तोरई का आप सब्जी के रूप में भी इस्तेमाल ज़रूर करें। खाने में इस्तेमाल करेंगे तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, खास करके गर्मियों के मौसम में तो ये बेहद ही फ़ायदेमंद और लाभकारी साबित होता है आप सभी के लिए। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए तोरई के फ़ायदों से रिलेटेड। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।